आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, तो यहाँ क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, यहाँ क्वेश्चन में आपका दिया हुआ है tall structures always have a higher probability to be struck by lightning. ठीक है, तो यहाँ पे आप समझिएगा इस चीज़ को ध्यान से। देखिए होता क्या है, टॉल बिल्डिंग्स जो होते हैं, यहाँ समझिएगा, देखिए टॉल बिल्डिंग्स या आप स्ट्रक्चर्स बोल सकते हैं, टॉल बिल्डिंग्स या स्ट्रक्चर्स जो होते हैं ये आपका क्या होते हैं, क्लाउड्स के ज़्यादा क्लोजर होते हैं। ठीक है, मोर क्लोजर, मोर क्लोजर होते हैं क्लाउड्स के। ठीक है, यहाँ समझिएगा। तो और यहाँ तो ये आपका क्या होते हैं, एक आसान टारगेट हो जाते हैं। तो यहाँ लिखेंगे and thus, thus it is an, thus it is an easy target. ये आपका क्या हो जाता है, इजी टारगेट हो जाता है। ठीक है, और चार्ज आपका इंड्यूस हो जाता है किस पे, बिल्डिंग पे। एंड चार्ज, चार्जेस, चार्जेस आपके क्या हो जाते हैं, इंड्यूस हो जाते हैं, गेट, गेट इंड्यूस्ड, चार्जेस आपके इंड्यूस हो जाते हैं कहाँ, बिल्डिंग पे, ऑन द बिल्डिंग। ठीक है, तो इसी वजह से टॉलर बिल्डिंग जो होते हैं वो ग्रेटर, ग्रेटर डेंजर में होते हैं जब आपका लाइटनिंग उस पर स्ट्रक करता है। ठीक है, यहाँ लिखेंगे दस टॉलर स्ट्रक्चर्स, टॉलर स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो आपका ग्रेटर डेंजर में होते हैं, ग्रेटर डेंजर में होते हैं ऑफ बीइंग, यहाँ लिखेंगे of being struck, struck by क्या हो जाएगा, लाइटनिंग। ठीक है, यहाँ देखिएगा, तो टॉल बिल्डिंग्स या स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो मोर क्लोजर होते हैं क्लाउड के, तो एक आसान टारगेट बन जाते हैं, एक आसान टारगेट हो जाते हैं और चार्ज इंड्यूस हो जाता है ऑन द बिल्डिंग। इसलिए टॉलर स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं, ग्रेटर डेंजर होते हैं of being struck by lightning. तो ये जो स्टेटमेंट लिखा गया है, जो दिया हुआ है, ये आपका क्या है, बिल्कुल ट्रू है। ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।